हुआ हेलो फ्रेंड्स वेलकम माइं यूटूब चैनल आज हम डिसक्स करेंगे कि हम इंडेक्स को कैसे बना सकते हैं ओके फ्रेंड्स तो लेट्स वेगिन दा टॉपिक चलिए फ्रेंड्स स्टार करते हैं सबसे पहले हम जाएंगे पीज लियाउट में फिर जाएंगे यहां से पीज बॉर्डर फिर यहां से बॉक्स फिर यहां से क्लिक ओके अब दे सकते हैं कि हमारा यह बॉक्स बनके तयार हो चुका अब दोस्तों हम जाएंगे इंसर्ट फिर इसे यहां से जाएंगे page number दोस्तों index में page number लेना बहुत जरूरी है अगर आप page number नहीं लेंगे तो आपका index ready नहीं होगा ओके friends तो इसलिए page number लेना बहुत जरूरी है तो यहां से हम जाएंगे bottom page आपको दोस्तों जो भी आपको format पसंद आए वह आप ले सकते हैं तो हम example के तौर पे मुझे इसमें से एक page number बहुत अच्छा लगता है जो मैं बता सकता हूं आपको जैसकते हैं हमारा page number भी आ चुका है ओके friends अब हमारी बाहर यह material की तो उसके लिए हम करेंगे अब हम चलते हैं पेस्ट के टॉप पे तो उसके लिए एक शॉटकट किए कि अगर आपको देख नहीं है तो आप दे सकते हैं कि हम पहुच गए टॉप पे अब हमारी बार यह दोस्तों heading की तो उसके लिए हम करते हैं यहां से एंटर यहां से कर लेते हैं select और यहां पर करते हैं control-l के साथ 1 अब दे सकते हैं कि हमारी heading बन चुकी है ओके फ्रेंट्स यह हमारी होगी फर्स heading अब हम बनाते हैं second heading को तो हम चले जाते हैं अपने page number 5 पर ओके फ्रेंट्स यहां पर को और heading आ लेते हैं इसे कर लेते हैं एंटर फिर से वही शॉटकट की control-l के साथ 1 अब दे सकते हैं यह भी हमारी heading बन चुकी है हम ऐसी 45 heading बना लेते हैं फिर से control-l के साथ 1 अब जे सकते हैं मारी फिर से heading बन चुकी है हम आप दे सकते हैं मारी फिर से heading बन चुकी है अब दुस्तों बारी आती है हमारे index की ओके फ्रेंट्स हम चलते हैं control वह के साथ पीज के टॉप पर अब दुस्तों यहां पर हम प्रेस करेंगे control के साथ enter तो आप दे सकते हैं कि हमारा पहला पीज आ चुका है जहां पर हम अपना index तयार करेंगे अब हम जाएंगे reference में यहां से जाएंगे table of content यहां से जो भी आपको दुस्तों पसंद दो वह आप select कर सकते हैं अब दे सकते हैं दूस्तों कि हमारा table of content बन चुका है मतलब index यह हमारा तयार हो चुका है अगर दूस्तों आपने इसमें और add करें और इसे update कैसे करें तो उसके मैं example देता हूं यहां से जाते control के साथ end आप पहुंचेंगे page के end पे एक और यहां पर हम एडिवन आ लेते हैं you can का यहां से control add के साथ one फिर यहां से करते हैं enter हम दोस्तों पूचकें page के top पे कि हमारा update होता है कि नहीं फिर से जाएंगे अपडेट करना है या अपडेट इंटार टेविल जो अपने एंट्री कर यह टेविल पर उसे update करना है तो हमने जो एंट्री कर रहें उसे update करना है तो यहां से कर देंगे अब दे सकते हैं कि यहां पर हमारा you can be आज चुका है तो आप ऐसे इंडेक्स अपना बहुत एक अच्छी तरह से बना सकते हैं अगर यह आपको वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें सेयर करें and have a nice day